एक और बड़ी खबर आ रही है युक्रेन के नेप्रों के अस्पताल के पास भी बड़ा हमला हुआ ये स्वक्षी एक और बड़ी खबर रूसी क्रूस विसाल से बहुत बड़ा हमला हुआ रूसी हमले के बाद अस्पिताल के पास आग लग गई है तस्वीरे आप देखे ये तस्वीरे नीप्रो से सामने आ रही है रूसी हमले में कई गाड़िया भी जल कर खाक हो गई है तस्वीरों में देखे विवेश का इस युद्ध की साफ तौर पर नज़र आ रही है एक किसे देखते हैं तावर तोड हो रहे ही इन हमलों को जहां 110 बड़े अचाक किये गए हैं छे बड़े शहर साथ बड़े शहर बाफ की जिगा टागेट पर पिलकुल देखिए ऐसा है कि ये रशिया का टेम्ट है युक्रेयन की विल पावर को खदम करना उनकी फाइटिंग स से कम होती जारी है और जो यूर्पीन कंट्रीस हैं उनके अंदर भी आपस में एक मत्वेद है कि कित्री देर तक अब सपोर्ट करेंगे युक्रेयन को तो इसका फैदा भी रशिया उठा रहा है और आगे चलके जैसे जैसे विंटर और बढ़ता जला जा रहा है तो रशिय जो नेवर असेट्स हैं उनको बिल्डाप किया जा रहा था आपको मालूंगा 25 तरीकों उनका एक LST को दुबाया युक्रेयन ने और वो LST और उसके अलावा दोर LST पहले बरबाद किये गए थे यह LST फीबियस असोर्ट के अंदर इस्तमाल होते हैं जब आप समंदर के र जो फाइटिंग केपिबिलेटी, आमामेंट, हत्यार और सपोर्ट फॉम दिवेस्ट उसका वो अभी फ्यादा उठाने की कोशिश कर रहा है रस्या और अभी आगे चलके देखना पड़ेगा कि जो अटेंशन डेवर्ट हो गया इसराइल की तरफ उसके चलते जो क्रिटिक सब्सक्राइब को मिलने चाहिए थे, वो भी नहीं मिल पारें क्योंकि वो डिवर्ट होगे, बिड्ल इस्ट की तरफ, इत्रे सब्सक्राइब से रखूंगी कि अमेरिका ने भी आख टेड़ी कर ली है, यूक्रेइन को लेकर और जो सप्लाइ होनी चाहिए थी, वो डाइव होते हुए इसराइल चली गई है, लेकिन अब देखना होगा इन अटाक के बाद क्या कदम उठाया जाता है